इंडियन आर्मी और इंडियन एर फोस के लिए इस्तमाल हो रहे लाइट यूटिलिटी हेलिकेप्टर लुएच चीता और चेतक को इंडियन डिपेंस की द्वारा अपग्रेड किया जाएगा। IAF और मिलिटरी के पास 190 LUH चीता और चेतक हेलिकेप्टर हैं जिसमें से 130 हेलिकेप्टर ये 30 से 40 साल पुराने हैं जिसे रिप्लेस करना बहत जरूरी था। साल 2016 में IAF और मिलिटरी ने 400 LUH की रिक्वाइर्मेंट की थी जो हाइटेरिन एरियाज और सियाचिन ग्लेसियर जैसे कॉम्पलेक्स एरियाज में हमारे देश के जवानों के लिए बहत जरूरी था। डिपेंस मिनिस्ट्री द्वारा HAL और रशियन OEM कंपनी को 200 यूनिट्स इच की ओर्डर थी जिसमें से इनिशियल ट्रायल्स में ऑटो पाइलेट इशूज होने की बज़ज़ से ओर्डर डिले होए थे जो अब HAL ने रिजॉल किये जो एक्सपेक्टेड है 2024 में पहले 6 य यूनिट इंडियन आर्मी को डिलिवर करने के लिए तो अदर डिलिवरी एक्सपेक्टेड है 2027 के ओनवर्स प्रेजेंट्ली अदर 200 यूनिट्स ये रशियन OEM कंपनी से ओर्डर डिले होने की बज़़ज़ से अब ये ओर्डर कैंसल की गई है जो अब ये एक्सपेक्टे